जो बात अभी हमारे पहले के वक्ता कह रहे थे वहीं से बात शुरू करते हैं कि हम लोग उन लोगों में हैं जो अभी एक्टिविज़म की ट्रेनिंग ले रहे हैं, छोटे-छोटे प्रोटेस्ट में शामिल रहते हैं, कैंपस से जुड़े हुए हैं, दिल्ली यूनिवर्सिटी से जुड़े हुए हैं, तो कई बार छात्रों के आंदोलन के साथ, कई बार हम शिक्षक खुद आंदोलन करते हैं कैंपस बचाने को लेकर के। और देश भर में जो कुछ भी चल रहा होता है, जैसे भी जो बुनियादी सवाल हैं जिनको लेकर के आंदोलन चल रहे होते थे, उन सब के साथ हम जुड़े रहे। और इसी बीच में जब एक बड़ा दबाव समूह बन रहा था विश्वविद्यालयों के बीच, छात्रों के द्वारा अलग-अलग कैंपस में अलग-अलग ढंग से प्रोटेस्ट हो रही थी, और अभी इस CAA के ठीक पहले दिल्ली विश्वविद्यालय के शिक्षकों ने एक बड़ा आंदोलन खड़ा किया। इसके पहले भी वो आंदोलन होते रहे, लेकिन उस दिन बहुत बड़ा आंदोलन था कि उन्होंने अपने कुलपति के ऑफिस को ही ऑक्यूपाई कर लिया और उनकी मांग अलग-अलग ढंग से उच्च शिक्षा को बचाने से जुड़ी हुई थी। यानी देश भर में जब कैंपस सबसे ज़्यादा आंदोलित थे, उसी दौर में एक ऐसा बिल लाया गया, CAA, NRC और NPR, मैं तीनों को जोड़ कर देखता हूँ, ये क्रोनोलॉजी है उनकी, और इसको लाने में इसके पीछे साजिश यही है कि जो भी बुनियादी मुद्दे हैं उनसे आपका ध्यान भटकाया जाए। इसलिए जहां आंदोलन और प्रतिरोध सबसे ज़्यादा थे, वहीं से सबसे पहले और सबसे तेज विरोध CAA, NRC और NPR का शुरू हो गया और देश भर के विश्वविद्यालयों में ये आंदोलन शुरू हुए। उसमें सबसे ज़्यादा अहम आंदोलन अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय और जामिया का था। उसकी दास्तां अभी हम लोगों ने सुनी। मुझे लगता है कि यह पूरा खेल इसीलिए खेला जा रहा है कि जिस तरह से कैंपस को लेकर के पॉलिसी इस सरकार की है, वो कैंपसों को बेचना चाहते हैं। जो उनके यार हैं अंबानी अडानी, जो कॉरपोरेट घराने हैं, जिनको वो पब्लिक फंडेड एजुकेशन सिस्टम को कोलैप्स करके इसे प्राइवेटाइज करना चाहते हैं। इस पूरे बहस को डिरेल करके उन्होंने दूसरी जगह पर खड़ा कर दिया। और इसी के साथ जब हम अपने विश्वविद्यालय के बाहर के दायरों को देखें तो किसानों के सवाल, मजदूरों के सवाल, नौकरियों से निकाले जाने वाले लोगों के सवाल, ये सारे सवाल जो बेरोजगारी 45 साल में सबसे ज़्यादा है, इन सब पर बहस को डिरेल करने की भी एक साजिश है।
और तीसरी बात जो मैं इस पूरे मूवमेंट में देख पा रहा हूं कि यह सरकार पिछली बार जिस तरह से पांच साल में फेल होती हुई नजर आ रही थी, लगभग 2019 के चुनाव के पहले तक पूरी तरह फेल हो रही थी, उसकी सारी बड़ी योजनाएं फेल हो रही थी, वो चाहे स्मार्ट सिटी स्मार्ट गांव की हो, बुलेट ट्रेन की हो, दो करोड़ रोजगार देने की हो, पंद्रह लाख का तो जुमला खैर क्रोनोलॉजी एक्सपर्ट ने बोल ही दिया था कि वो जुमला था, पंद्रह लाख किसी को मिलते नहीं, और क्योटो बनाना, अच्छे दिन ले आना, जो कुछ भी था वो सारा फेल हो गया इनके पहले कार्यकाल में। इसलिए नोटबंदी सबसे बड़ा घोटाला, जीएसटी की जो स्थिति थी वो दिख गई, तो उनको पुलवामा करना पड़ा, चुनाव जीत गए। इस बार वो कुछ दूसरे मूड से आए हुए लगते हैं, इसलिए नई सरकार बनने के पहले ही साल दूसरा ही संसद सत्र था, एक तरफ 370, एक तरफ मंदिर का मुद्दा, अब उसके बाद इनके पास कोई मुद्दा नहीं बचा, तो उन्होंने एक ऐसा नया मुद्दा खड़ा किया है जो उनकी गणित के हिसाब से सालों साल उनको फायदा पहुंचा सकता है, और ये नफरत गांव-गांव भरी जा सकती है CAA NRC और NPR के जरिए। और इस बार शुरू भी हुई थी तो फाइव ट्रिलियन इकोनॉमी और तमाम चीज़ों की वजह से। मुझे लगता है कि जो पिछले पाँच साल में फेल होने का रेशियो था, इस कार्यकाल में सबसे पहले साल में ही वो सबसे ज़्यादा आ गया। पूरी तरह से अर्थव्यवस्था की कमर टूट गई, इसलिए भी उन्होंने इस बिल को सबसे पहले लागू कर दिया। ये ये पूरा खेल मुझे समझ में आता है। डिबेट हो रही है, वो इस पे बैकफुट पर है, इसलिए पूरी सरकार, दुनिया में ये बहुत रेयर होता होगा कि जिसके पास सब कुछ है वो एक ऐसी योजना लागू कर रही है जिसको वो कह रहे हैं कि वो भारत को बनाने के लिए ले आ रहे हैं, लेकिन इस बात को समझाने के लिए उनको अपना पूरा मंत्रालय, पूरा कैडर उतारना पड़ रहा है, यानी कि वो कहीं ना कहीं समझाने में फेल हो रहे हैं। इसके इसकी वजह केवल ये है कि हम लोगों ने आज़ादी की लड़ाई पढ़ी है किताबों में, हमने 1975 के इमरजेंसी के खिलाफ जो छात्र आंदोलन था उसको पढ़ा है। इस बार हमने देखा है कि जनता जब जागती है और सड़क पर आती है तो कैसे बियॉन्ड द रिलीजन, क्योंकि उनकी साजिश थी ना कि इसे हिंदू बना मुस्लिम कर दिया जाए, कैंपसों ने उस साजिश को सबसे पहले ध्वस्त किया और उसके बाद देश भर में जितने लोग सड़कों पर आए उन्होंने ये साबित कर दिया कि ये केवल हिंदू बनाम मुस्लिम नहीं है, सब मिल करके जो भी संविधान में एक भरोसा रखते हैं वो सारे लोग सड़क पर हैं।
तो वो साजिश फेल होती जा रही है। फिर यह पूरा मोमेंट जो हमने देखा है वो वाकई जंग आज़ादी की तरह है। वो चाहते थे कि संविधान कमज़ोर हो जाए, मनुस्मृति लागू हो, लेकिन खूबसूरती इस मुल्क की देखिए कि संविधान और मजबूत हो गया और पूरा देश संविधान बचाने के लिए सड़क पर है। और जो नायक बन के उभरे हैं इस इस तरह के आंदोलन के, वो बाबा साहब अंबेडकर, भगत सिंह, अशफाकुल्ला खां और बिस्मिल, यानी वो जो और और इस तरह के लोग, ये मुझे लगता है कि हम इस पड़ाव पर अभी हैं। और आज इस बात की ज़रूरत महसूस हो रही है कि आसान भाषा में, क्योंकि उनके पास संसाधन बहुत ज़्यादा है, वो जिस तरह से झूठ बोल करके, क्योंकि पीएम को झूठ बोलने का कॉन्फिडेंस मिलता कहाँ से है? दो वजहों से। उसको पता है कि हमारे देश की जनता अभी पढ़ाई लिखाई बहुत कम है और जितनी है उसको भी हम बर्बाद कर रहे हैं, तो उन्हें पता है कि वो झूठ बोलेंगे उसे सच माना जाएगा, तो वो सब आपस में कंफ्यूज में हैं और अलग अलग स्वर बोल रहे हैं। इस वजह से उनके पास पूरा तंत्र है अपनी बात कहने का और उस झूठ को भी गांव तक में सही साबित करने का। हमें इमोशनली नहीं सोचना है कि हम आंदोलन में शामिल हैं तो लग रहा है पूरा देश आंदोलित है और हम बहुत जल्दी कुछ बड़ा जीतने वाले हैं। ऐसा नहीं है। आरएसएस के पास पचास साल का एजेंडा है, वो अपना एजेंडा लागू कर रही है तो उसको पता है कि क्या क्या चुनौतियां आएंगी और उनसे कैसे निपटना है। हमें भी इसकी तैयारी करनी होगी, क्योंकि हमें अपने इस CAA NRC और एनपीआर को कितनी आसान भाषा में हम लोगों तक पहुंचा सकें, इसकी कोशिश करनी चाहिए। टीम बनानी होगी और इस आंदोलन को चैनलाइज करना होगा। खूबसूरती तो ये है कि अपने आप आंदोलन चल रहा है, लेकिन कितने दिन तक चलेगा? सड़क पर सबके आने की भी एक सीमा होती है। फिर आपका दूसरा मोड ऑफ एक्शन प्रोग्राम क्या होगा, इसको लेकर के भी हमें सोचना होगा। और अगर आरएसएस के पास तोड़ने का एजेंडा सालों साल का है, तो हमारे पास जोड़ने का एजेंडा भी सालों साल का होना चाहिए। तो मुझे लगता है कि मैं जब इस आंदोलन में जब भी शामिल होता हूं और अपनी बात रखता हूं, तो मैं कहता हूं कि आप लड़ाई के मैदान हमारे लिए बढ़ा रहे हैं। हम शिक्षा, स्वास्थ्य, रोजगार, रोटी, कपड़ा, मकान, किसान मजदूर के सवाल पे लड़ते हैं। आप हमें नए नए नफरत के मैदान दे रहे हैं और आपके पास ये शायद भ्रम है कि कोई नया मैदान देने से पिछले मैदान की लड़ाई कमज़ोर हो जाएगी और वो सवाल हाशिए पर हो जाएंगे। अर्थव्यवस्था की बर्बादी को आप कितने दिन तक छिपा पाएंगे? बेरोजगारी, आरएसएस के कैडर को भी तो रोजगार चाहिए, शिक्षा चाहिए, तो ये छिपेगी नहीं। बेरोजगारी, शिक्षा का सवाल और अर्थव्यवस्था का सवाल छिपेगा नहीं। ज़रूरत इस बात की है कि इन सभी लड़ाई के मोर्चों पर हमें पूरी ताकत से लड़ना है, न असली सवालों को पीछे रहने देना है, न इन नफरत की सियासत से डरना है।
इस समय हमें इसी दिशा में आगे बढ़ना है और कोशिश करें कि हम लोग आसान भाषा में क्या गणित है, जैसे नोटबंदी में करोड़ों अरबों रुपए का घोटाला हुआ, वैसे ही उन 1600 करोड़ का असम में हुआ, वो सब डिटेल सबको पता है। इस आंकड़े के साथ क्या कोई हम चार्ट पेपर तैयार कर सकते हैं कि हम आम जनता को बताएं कि देखिए इतना आर्थिक बोझ आपके ऊपर आने वाला, इतनी आपकी मुश्किलें, इतने आपके नुकसान है और ये कॉन्स्टिट्यूशन पे हमला है। तब शायद हम और लोगों को जोड़ पाएंगे। गांव तक लोगों को समझाना जरूरी है कि ये नफरत कैसे है, फिर हम ये लड़ाई जीत पाएंगे। आ, मुझे लगता है कि मैंने अपना समय पूरा कर लिया है। बहुत बहुत शुक्रिया।